नमस्का दोस्तो दोस्तो आपने जीवन में देखा होगा कि कुछ लोगों के चेहरे पर बड़ी चमक होती है आपने सोचा है कि उनके चेहरे पर चमक क्यों होती है और कुछ लोग ऐसे फीके फीके चेहरे वाले होती है तो इनमें क्या खास बात होती है क्यों ऐसा जीवन में ह होता है बस इसी पॉइंट पर मैं आज आपके लिए वीडियो बना रहा हूं दोस्तों सनातम धर्म की परंपराएं बहुत महान हैं रामचरीत मानस में एक जगे हनुमान जी ने बढ़न किया है मुख प्रसन तन तेज विराजा कहसी रामचंद्र करकाजा यानि प्रभु राम उनके काम करने पर उनके मन में जो प्रसंता होती है उनके चेहरे पर जो चमक आ जाती है वो अत्पुत होती है इसी बात को जोड़कर इस बात का अर्थ निकलता है दूस्तों अपना कारे सिधी तो सभी लोग करते हैं प्रन्तों उपकार करने पर यानि दूसरों की मदद कर पर दूसरों के काम आने पर दूसरों के दुख में खड़ा होने पर दूसरों की सहायता करने पर जो संतुस्टी आपको मिलती है वो अनमूर होती है और इस बात को अभी न कभी आपने जीवन में महसूस किया होगा सभी करते हैं उनको जो प्रसंता प्राप्त होती है उनके श सिरोटीन नामक एक हर्मोन्स बनता है जो चेहरे पर चमक के लिए जिम्मितार माना जाता है यानि अगर सिरोटीन हर्मोन्स बन रहा है तो आपके शरीर में चमक रहेगी आपका मन परसंद रहेगा और आपको एक अच्छी अनुभूती प्राप्त होगी ठीक यही बात हमारे शास्त्र में कही गई है कि परोपकार करने से मन परसंद रहता है इसके अलावा भी बहुत सारे कारक है जैसे आपका अच्छा खानपन आपका रहन सहन आपकी पॉजिटिव इनर्ची यह ऐसी चीजे हैं जिससे आपके चेहरे पर चमक रह सकती है आप खुश रह सकते हैं औ इसमें दूश पूण जीवन सैली इसका बहुत बड़ा कारण है यानि नकारत पताथे आप दूर रहें चेहरे पर चमक चाहिए मुख पर तेज और प्रसंता चाहिए तो आपको पॉजिटिव रहना पड़ेगा आपको लोगों की काम आना पड़ेगा आपको ऐसे काम करने पड़ेगे जिससे आपका मन परसंद रहे जिससे आपको संतुष्टी हो अगर आपने ये सब कर लिया तो आपके चेहरे पर अलग ही चमक होगी आप दुनिया में अलग दिखाई दोगे जब बीड में चलोगी तो लोग देखेंगे कि चेहरे पर इसके चमक है और करता हूँ उन लोगों के काम आने की जिने वास्ता में मेरी जरूरत है आप एक करके देखें बड़ी संतुष्टी मिलती है बड़ा अच्छा लगता है और आपने ऐसा किया तो देखना मन परसंद रहेगा चेहरे पर चमक रहेगी जीवन में एक अलग ही उर्चा आपके प करेंगे अपना बहुत ध्यान रखें हसते रहें मुस्कुराते रहें खुश रहें धन्यवाद